25 वर्षीय ममता पनिका सूरज पनिका की पढ़ाई के दौरान का प्यार थी, इसलिए वह उसे हर हालत में अपनी बनाना चाहता था। हमेशा के लिए ममता भी उसकी बनने को तैयार थी। फिर ऐसा क्या हुआ कि 30 वर्षीय सूरज अपनी ही प्रेमिका ममता का हत्यारा बन गया और खुद भी तेजाब पीकर उसे खुद को खत्म करने पर मजबूर होना पड़ा। आइए जानते हैं पूरी कहानी विस्तार से इस वीडियो में। नमस्कार मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, मैं विवेक कुमार Crime Ki Kahani के नए एपिसोड में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। कहानी में आगे बढ़ने से पहले कृपया Crime Ki Kahani चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। कार में बैठी ममता पनिका ने दो टूक शब्दों में सूरज पनिका से कहा कि सूरज, मुझे अब तुमसे भविष्य में किसी तरह का रिश्ता नहीं रखना है, क्योंकि अब मेरी शादी हो चुकी है। इतना सुनते ही सूरज ने चीखते हुए कहा, तू अपने आप को समझती क्या है? मैं बेवकूफ हूं जो तुझे इतना प्यार करता हूं। आज मैं अपने इस प्यार का किस्सा ही हमेशा के लिए खत्म किए देता हूं। ना रहेगा बांस और ना बजेगी बांसुरी, समझी? इतना कहकर सूरज ने कार की ड्राइविंग सीट के नीचे छिपाकर रखा चाकू निकाल लिया। सूरज के हाथ में चाकू देखकर ममता बुरी तरह डर गई और छोड़ देने के लिए उसके सामने गिड़गिड़ाने लगी। सूरज का इरादा भांप कर डरी सहमी ममता ने विनती करते हुए कहा, सूरज, तुम यह ठीक नहीं कर रहे हो, मुझे मारकर तुम भी सुकून से नहीं रह पाओगे। मेरी हत्या के जुर्म में सलाखों के पीछे पहुंच जाओगे। सूरज तो पहले से ही निर्णय करके आया था, इसलिए ममता की बातों का उस पर कोई असर नहीं हुआ। ममता की बात अनसुनी करते हुए सूरज ने बड़ी बेरहमी से ममता के पेट पर चाकू से ताबड़तोड़ वार कर दिए। यह बात 20 जून 2024 की है। ममता ने सूरज को रोकने का भरपूर प्रयास किया, लेकिन निहत्थी ममता सूरज के चाकू के वार को कैसे रोक सकती थी। कार में बैठी ममता पनिका के पेट पर सूरज चाकू से वार पर वार कर रहा था। ममता उससे छोड़ देने के लिए गिड़गिड़ाती रही, इसके अलावा वह कुछ कर भी नहीं सकती थी। सूरज ने ममता को अपनी अल्टो कार में ही तड़पा तड़पा कर मौत के घाट उतार दिया। इसे संयोग ही कहा जा सकता है कि जिस समय सूरज ममता की हत्या कर रहा था, उसी समय ममता के पति सुरेंद्र ने ममता के मोबाइल पर फोन किया। ममता तो मर चुकी थी, इसलिए वह अपने मोबाइल फोन पर आने वाली कॉल को कैसे रिसीव करती।
ममता के पति द्वारा बार बार कॉल करने पर भी जब ममता ने पति का कॉल रिसीव नहीं किया तो झुंझलाते हुए पति ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। सूरज पनिका ने ममता की नब्ज टटोली। उसे पूरी तौर पर भरोसा हो गया कि वह अब जीवित नहीं रह गई है। तब उसकी लाश को सफेद चादर में लपेटकर कार की पिछली सीट पर डाल दिया। सूरज ममता के मृत शरीर को जंगल में सुनसान जगह पर टुकड़े टुकड़े में विभाजित कर जलाने के लिए ले गया। लेकिन दुर्भाग्यवश 22 जून 2024 की सुबह घनघोटी पुलिस चौकी के पास खामा बैरियर मार्ग पर काफी तेज गति से चल रही सूरज की अल्टो कार नंबर एमपी चौवन सी शून्य आठ तीस पेड़ से टकराकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई और गड्ढे में फंस गई। अपनी कार को धक्का देकर गड्ढे से बाहर निकालने के लिए सूरज ने वहां से गुजर रहे पलेवाह गांव के चार ग्रामीणों को रोककर कार निकलवाने की गुहार लगाई। चारों ग्रामीण कार को गड्ढे से बाहर निकालने का प्रयास कर ही रहे थे कि इसी दौरान वन विभाग का चौकीदार वहां से गुजरा। उसको भी रोककर सूरज ने कार निकलवाने में मदद करने का आग्रह किया। चौकीदार की नज़र जैसे ही कार के भीतर पिछली सीट पर गई तो भीतर का नज़ारा देखकर वह दंग रह गया। उसने सूरज को इस बात का एहसास नहीं होने दिया कि उसने कार की पिछली सीट पर पड़ी लाश को देख लिया है। चौकीदार ने हमदर्दी जताते हुए सूरज से कहा, लगता है कार ऐसे नहीं निकलेगी। मैं कार निकलवाने के लिए ट्रैक्टर लेकर आता हूं, कहकर वह चला गया। वहां से हटकर उसने घुनघुटी चौकी प्रभारी भूपेंद्र पंत को अल्टो कार के भीतर लाश पड़ी होने की सूचना दे दिया। घुनघुटी चौकी घटनास्थल से करीब पाँच किलोमीटर दूर थी, अतः आधे घंटे में घुनघुटी चौकी प्रभारी भूपेंद्र पंत कुछ पुलिसकर्मियों को साथ लेकर मौके पर पहुंच गए। सूचना मिलने पर थोड़ी देर में थाना पाली के मदन मरावी भी घटनास्थल की तरफ चल दिए। घटनास्थल पर ग्रामीणों की काफी भीड़ थी, जो एक नवयुवक को घेरे खड़ी थी। टीआई मदन मरावी और घुनघुटी चौकी प्रभारी भूपेंद्र पंत को देखते ही ग्रामीणों की भीड़ छंटने लगी थी। लोग युवती की लाश को लेकर तरह तरह की बातें कर रहे थे। घटनास्थल के मुआयने के दौरान पाली थाने के टीआई मदन मरावी और चौकी प्रभारी ने देखा कि अल्टो कार की पिछली सीट पर 25-26 साल की शादीशुदा युवती की रक्तरंजित लाश चादर में लिपटी पड़ी हुई थी। कार में भी खून फैला हुआ था। टीआई ने दिल दहला देने वाली इस हत्या की खबर अपने आला अधिकारियों को भी दे दी तो SP Shahdol Kumar Prateek, ASP Abhishek Diwan, ADG PDC Sagar से लेकर फोरेंसिक टीम भी घटनास्थल पर निरीक्षण करने पहुंच गई।
फोरेंसिक टीम का काम खत्म होते ही एडीजी डीसी सागर ने एसपी और एडिशनल एसपी के साथ घटनास्थल व कार का बारीकी से निरीक्षण किया। पुलिस अधिकारियों को देखते ही 30 वर्षीय सूरज पनिका काफी विचलित हो उठा। अतः उसने खुद को खत्म करने के मकसद से मौका मिलते ही अपनी कार से तेजाब की बोतल निकालकर तेजाब पी गया। तेजाब पीने से ममता को मौत के घाट उतारने वाले प्रेमी सूरज की हालत बिगड़ गई और वह बेसुध होकर झाड़ियों में गिर गया। तब पुलिस ने अपनी अभिरक्षा में लेकर सूरज पनिका को उपचार हेतु बिरसा मुंडा मेडिकल कॉलेज शहडोल के आईसीयू वार्ड में भर्ती करा दिया। सूरज की तलाशी लेने पर मिले एलआईसी के आईडी कार्ड से पता देखकर पुलिस ने सूरज के घर वालों को सूचना भिजवा दिया। सूरज के तेजाब पी लेने की खबर पाकर उसकी मां शकुंतला और बड़ा भाई सतीश अस्पताल पहुंच गए थे। जैसे ही उन्होंने सूरज को गंभीर हालत में आईसीयू में भर्ती देखा तो दोनों फफक कर रो पड़े। अस्पताल के स्टाफ ने उन्हें किसी तरह से शांत कराया। चूंकि अभियुक्त पकड़ा जा चुका था, इसलिए इस मामले में वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों को करने के लिए कुछ नहीं था। चौकी प्रभारी को दिशानिर्देश देने के बाद वरिष्ठ अधिकारी तुरंत लौट गए। उनके जाने के बाद एसएचओ मदन मरावी और चौकी प्रभारी भूपेंद्र पंत ने घटनास्थल की औपचारिक कार्रवाई निपटाकर ममता की लाश को पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। पुलिस ने देखा कि मृतका के पेट पर गहरे घाव थे। हत्या में प्रयुक्त चाकू कार में ही पड़ा हुआ था। खून से सने चाकू को देखकर अंदाजा लगाना कठिन नहीं था कि ममता की हत्या उसी से की गई थी। ममता की बेरहमी से की गई हत्या से यह सवाल उठना स्वाभाविक था कि आखिर सूरज ने ममता की हत्या किस मकसद से और क्यों की थी। अल्टो कार की तलाशी लेने पर कार की पिछली सीट पर शादीशुदा युवती की लाश, खून से लथपथ चादर, दो चाकू, एक चापड़, एक जोड़ी ग्लव्स, तेजाब की बोतल और दो बैग जिनमें लेडीज और जेंट्स कपड़े रखे हुए थे। साथ ही मृतका के पास ही उसका पर्स और मोबाइल फोन भी रखा हुआ था। इन सामानों को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया। उसके पर्स से मिले आईडी कार्ड से पता चला कि वह केंद्रीय शिक्षा निकेतन अमरकंटक की छात्रा थी और उसका नाम ममता पनिका था। उसके आईडी कार्ड से मिली जानकारी के आधार पर पुलिस ने घटना की जानकारी उसके घर वालों को दे दी थी। खबर मिलते ही ममता के घर वाले रोते पीटते घटनास्थल पर पहुंच गए थे। तकरीबन 12 घंटे तक जिंदगी और मौत से संघर्ष करने के बाद ममता पनिका के हत्यारे सूरज पनिका ने भी 23 जून 2024 की सुबह शहडोल के बिरसा मुंडा मेडिकल कॉलेज में दम तोड़ दिया। हालांकि मौत से पहले सूरज से पुलिस ने बयान ले लिए थे। उसने पुलिस पूछताछ में अपनी प्रेमिका ममता पनिका की चाकू से गोद कर हत्या करने की जो कहानी बताई वह इस प्रकार निकली। जवानी की दहलीज पर कदम रखते ही ममता की सुंदरता में जो निखार आया वह मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले के अहिरगंबा गांव के लड़कों को लुभाने लगा।
गौर करने वाली बात यह थी कि ममता पनिका जितनी सुंदर थी, उतनी ही चंचल भी थी। लेकिन वह अपनी सीमा जानती थी। वह एक ऐसे परिवार की बेटी थी जिसकी कुल जमा पूंजी सिर्फ इज्जत ही थी। लेकिन उमरिया जिले के गांव मानपुर का रहने वाला सूरज पनिका जब भी ममता को कॉलेज से आते जाते हुए देखता था तो उसके दिल की धड़कनें तेज हो जाती थी। वह किसी तरह उसे अपनी बाहों में समेटने के लिए बेकरार हो उठता था। ममता की सुंदरता उसकी आंखों में समाई हुई थी। सूरज ममता का ऐसा दीवाना हुआ कि वह उसकी ओर खींचता चला गया। एक ही बिरादरी और आपस में रिश्तेदार होने की वजह से सूरज ने ममता के दिल में अपने लिए जल्दी ही जगह भी बना लिया। सूरज पनिका और ममता पनिका के प्यार की बुनियाद उस समय रखी गई थी जब पाँच साल पहले बीस साल की ममता ने शहडोल डिग्री कॉलेज में दाखिला लिया था। सूरज पनिका भी शहडोल में रहकर पॉलिटेक्निक कॉलेज से अपनी पढ़ाई कर रहा था। दोनों अलग अलग इलाकों में किराए के कमरे में रहते थे। इसी दौरान उनके बीच प्यार हो गया। दोनों के दिलों में प्यार के अंकुर फूटे तो उन्हें मिलने में देर नहीं लगी। पहली ही मुलाकात में सूरज ने ममता से उसका मोबाइल नंबर ले लिया था। जब तब दोनों मोबाइल पर घंटों बातें करने लगे। ममता को भी उसकी रस भरी बातों में आनंद आने लगा था। अब तो हालत यह हो गए थे कि दोनों की रात की नींद और दिन का चैन गायब हो गया था। जब तक दोनों रोजाना फोन पर बात नहीं कर लेते थे, उन्हें चैन नहीं आता था। बात आगे बढ़ी तो दोनों साथ साथ सैर सपाटे के लिए भी जाने लगे। इस दौरान सूरज ममता पर दिल खोलकर पैसा खर्च करता था, उसे उसके पसंद की फिल्म दिखाता था और अच्छे रेस्तरां में खाना खिलाने के साथ महंगे महंगे उपहार भी देता था। वैसे भी घर परिवार से दूर रह रहे उन दोनों को शहडोल में कोई रोकने टोकने वाला नहीं था। ममता सूरज की मां शकुंतला की दूर के रिश्ते में आने वाली ननद की बेटी थी, अतः दोनों के घूमने फिरने पर घर वालों को किसी तरह का संदेह नहीं होता था। कई बार अकेले में मिलने के बाद जब नज़दीकी ज्यादा बढ़ी तो ममता सूरज के प्यार में इस तरह डूबी कि उसने अपनी सीमाएं तोड़कर अपना जिस्म सूरज को सौंप दिया। अब वह अपना ज्यादातर समय सूरज के साथ बिताने लगी। दोनों ने एक बार मर्यादा की सीमा लांघी तो फिर लांघते ही चले गए। अब जब भी सूरज को मौका मिलता, दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर अपने तन की प्यास बुझा लेते थे। इसके अलावा ममता को जब भी सूरज की ज़रूरत महसूस होती थी, वह उसे फोन करके अपने कमरे पर बुला लिया करती थी। दरअसल सूरज पनिका को अपने कमरे की अपेक्षा ममता पनिका का कमरा मिल मुलाकात के लिए ज्यादा सुरक्षित लगता था, क्योंकि सूरज के कमरे पर उसकी बहन संध्या भी रहती थी, इसलिए सूरज बिना किसी हिचकिचाहट के ममता पनिका के कमरे पर घंटों अपना समय व्यतीत करता था। कहते हैं कि प्यार को कितना भी छिपाने की कोशिश की जाए, वह ज्यादा दिनों तक छिपता नहीं है।
सूरज पनिका और ममता पनिका के प्रेम प्रसंग के मामले में भी ऐसा ही हुआ। सूरज और ममता के प्रेम प्रसंग के बारे में सूरज की बहन संध्या को पता चल ही गया, क्योंकि वह सूरज के साथ ही शहडोल में रहकर पढ़ाई कर रही थी। वैसे भी सूरज और ममता के प्रेम प्रसंग को लेकर संध्या को कोई आपत्ति नहीं थी। इसके बाद तो सूरज और ममता की हिम्मत और बढ़ गई। पढ़ाई पूरी करने के बाद सूरज शहडोल में ही एलआईसी में नौकरी करने लगा था और उसकी प्रेमिका ममता अमरकंटक में किराए पर कमरा लेकर कल्याणिका केंद्रीय शिक्षा निकेतन से बीएड की पढ़ाई करने लगी थी। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। सूरज और ममता ने तय कर लिया था कि वे जिंदगी भर साथ साथ रहेंगे, दुनिया की कोई भी ताकत उन्हें जुदा नहीं कर पाएगी। वे अपने भावी जीवन के ताने बाने बुनने लगे थे। सूरज और ममता ने अपने प्रेम संबंधों के बारे में अपने घर वालों को कुछ भी नहीं बताया था। उधर वक्त का पहिया अपनी गति से आगे बढ़ता रहा। सूरज और ममता में पहली बार तकरार तब शुरू हुई जब ममता के घर वालों ने भागदौड़ करके ममता के लिए लड़का देख लिया। वह लड़का उन्हें पसंद आ गया तो उन्होंने 20 अप्रैल 2024 को ममता की शादी शहडोल जिले के अमझोर गजनी के निवासी सुरेंद्र से कर दिया। यह खबर जैसे ही सूरज पनिका को लगी तो उसके होश उड़ गए। वह ममता की शादी के बाद खोया खोया सा रहने लगा था। शादी के बाद ममता कुछ दिन तक ससुराल में रही, उसके बाद ससुराल से विदा होकर मायके आ गई। ममता पढ़ाई के लिए अमरकंटक में रहने लगी थी। दस पंद्रह दिन पहले ही ममता ने अपने सोशल अकाउंट पर पति के साथ एक फोटो पोस्ट किया। फोटो देखकर सूरज बुरी तरह तिलमिला गया। जिस ममता से वह पिछले पाँच सालों से प्यार कर रहा था, वह किसी और की बन जाए, यह उसे हरगिज बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने ममता को फोन करके नाराजगी जताई। दोनों के बीच शादी को लेकर काफी समय तक कहासुनी हुई। इस घटनाक्रम के बाद दोनों में बातचीत भी बंद हो गई। यह भी सच है कि लोगों की बंद आंखों के सपने ही नहीं टूटते, बल्कि खुली आंखों के सपने भी टूट जाते हैं। जब खुली आंखों के मखमली सपने टूटते हैं, इंसान आकाश से सीधा जमीन पर आकर गिरता है। ऐसा ही सूरज पनिका के साथ हुआ। सूरज पनिका ने ममता की शादी की जानकारी लगने वाले दिन ही तय कर लिया था कि प्यार में धोखा देने वाली ममता को वह सबक सिखा कर रहेगा। ममता को मौत के घाट उतारने से पहले शातिर दिमाग सूरज ने एक नया दाव खेला। 19 जून 2024 की दोपहर ममता को फोन कर उससे बुरा भला कहने के लिए माफी मांगी और कहा, ममता तुम कहाँ हो? तुमसे मिलना है। ममता ने पूछा, कोई खास बात है क्या? अरे यार, तुम्हारी बहुत याद आ रही है।
कल मैं अपने ऑफिस के काम से अमरकंटक आ रहा हूँ। सोच रहा हूँ कि तुमसे भी मिल लूँ, सूरज ने कहा। अच्छा तो यह बात है, ममता बोली, अमरकंटक आकर फोन कर लेना। ममता की हत्या करने के मकसद से योजना बनाकर सूरज 20 जून 2024 की दोपहर ममता को फोन कर उससे बुरा भला कहने के लिए माफी मांगी और कहा, ममता तुम कहाँ हो? तुमसे मिलना है। ममता ने पूछा, कोई खास बात है क्या? अरे यार, तुम्हारी बहुत याद आ रही है। कल मैं अपने ऑफिस के काम से अमरकंटक आ रहा हूँ। सोच रहा हूँ कि तुमसे भी मिल लूँ, सूरज ने कहा। अच्छा तो यह बात है, ममता बोली, अमरकंटक आकर फोन कर लेना। ममता की हत्या करने के मकसद से योजना बनाकर सूरज 20 जून 2024 की सुबह अपनी अल्टो कार से ममता से मिलने अमरकंटक जा पहुंचा। सूरज ने योजनानुसार कार में पहले ही चाकू, ग्लव्स, चापड़ और तेजाब की बोतल छिपाकर रख ली थी। ममता से चिकनी चुपड़ी बातें करके सूरज उसे होटल में ले गया, जहां सूरज ने ममता के साथ 14 घंटे गुजारे। 21 जून की रात 12 बजे सूरज ममता को साथ लेकर होटल से बाहर निकला। इसके बाद सूरज अपनी योजना को मूर्त रूप देने के लिए अल्टो कार में ममता को बैठाकर लॉन्ग ड्राइव पर निकला। सूरज ने ड्राइविंग सीट के ठीक बगल वाली सीट पर ममता को बैठा रखा था। सूरज कार को अमरकंटक के जंगल वाले रास्ते पर ले गया और कार को अचानक रोककर सूरज ने धमकी भरे लहजे में ममता से कहा, ममता तुम तो भली भांति जानती थी कि मैं तुम्हें अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करता हूँ। इसके बावजूद भी तुमने मेरे प्यार को ठुकराकर किसी और से शादी कर लिया। ममता तुम फरेबी और धोखेबाज हो, प्यार का नाटक करके तुमने मुझे धोखा दिया और मुझे बताए बिना गुपचुप शादी कर लिया। ममता समझ गई कि सूरज को उसकी शादी के बारे में पता चल गया है, इसलिए उसने अपने दोनों कान पकड़कर माफी मांगते हुए कहा, सूरज मैं तुमसे प्यार जरूर करती थी, पर अब नहीं करती। मेरी शादी हो चुकी है, गृहस्थी भी बस चुकी है, प्यार करने वाला पति भी है। शादी से पहले हम दोनों के बीच जो हुआ सो हुआ, अब उसे भूल जाओ। मैं अपने पति को धोखा नहीं दे सकती, मेरी भी कुछ मर्यादाएं हैं। ममता अचानक तुम्हें यह हो क्या गया है, कैसी बहकी बहकी बातें कर रही हो तुम? सूरज मैं शादीशुदा हूँ, तुम जो चाहते हो अब वह नहीं हो सकता है। कृपा करके मेरी बसी बसाई गृहस्थी में आग मत लगाओ, मेरी बात को समझो। कहो तो मैं तुम्हारे पैर पकड़ लूं। पिछली बातों को भुलाकर अब तुम मेरे ऊपर उपकार करो। सूरज बोला, खैर मुझे इस बात की कोई परवाह नहीं है कि तुम किसी और की पत्नी हो। खूब सोच समझकर बताओ कि तुम्हें मेरा प्यार स्वीकार है या पति का प्यार।
देखो, अब मैं पति के साथ ही रहना चाहती हूँ, इसलिए अब तुम भी मुझे भूल जाओ। प्रेमिका की इस बात पर सूरज पनिका को गुस्सा आ गया और उसने चाकू से वारकर कार में ही ममता की हत्या कर दिया। सूरज की प्रेम कहानी सुनकर पुलिस भी हतप्रभ रह गई, क्योंकि कहानी सुनाते समय सूरज के चेहरे पर ना कोई शिकन थी और ना ही कोई पछतावा, बल्कि अपने किए पर वह बेहद खुश था। उसका दो टूक शब्दों में कहना था कि ममता ने उसे ऐसा जख्म दिया था जो वक्त के साथ भर तो जाता, लेकिन उसकी कसक कभी नहीं जाती। बहरहाल टीआई मदन मरावी ने सूरज के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज करा दिया। चूंकि अभियुक्त ने खुद को खत्म कर लिया था, इसलिए इस मामले में पुलिस ने फाइनल रिपोर्ट भी लगा दिया। कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल Crime Ki Kahani को सब्सक्राइब कर लीजिए। कहानी को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।